Amravati शहर के सिराहने स्थित वलगांव के सिकची रिसोर्ट के संचालक प्रेम किशोर सिकची द्वारा कई तरह के सामाजिक कार्य किए जाते हैं। इन सामाजिक कार्यों के जरिए गरीब व बेबस लोगों की इमदाद की जाती है। किसानों को बेहतर जीवन बनाने की दिशा में सिकची चैरिटेबल ट्रस्ट कार्यरत है। सिकची चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से कई तरह के विभिन्न सामाजिक कार्य किए जाते हैं। इसी तरह से 24 सितंबर को सिकची चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से सिकची रिसोर्ट के डाइनिंग हॉल में एक भव्य दिव्य ब्लड डोनेशन कैंप रखा गया था, जिसमें बढ़ चढ़कर वलगांव के लोगों ने रक्तदान कर रक्त की कमी से जूझते लोगों की इमदाद के लिए कदम आगे बढ़ाया। इसके बाद सिकची रिसोर्ट के संचालक प्रेम किशोर सिकची की ओर से वलगांव के किसानों के लिए एक सम्मान सम्मेलन का आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम के दौरान आए हुए किसानों को सम्मानित किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत में सबसे पहले छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा को माला अर्पण की गई और दीप प्रज्वलित किया गया। इसके बाद सिकची चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से किसानों को संबोधित करते हुए कहा गया कि सिकची चैरिटेबल ट्रस्ट की ऐसी महत्वाकांक्षा है कि वलगांव के किसान अपने आप में संपूर्ण हों। किसानों को किसी प्रकार से ना ही बीजों के लिए और ना ही खाद के लिए और ना ही अपनी फसलों को बेचने के लिए इधर-उधर भटकना पड़े, बल्कि आने वाले दिनों में सिकची चैरिटेबल ट्रस्ट किसानों के सहयोग से ही एक ऐसी योजना चलाने वाला है जिससे चैरिटेबल ट्रस्ट से जुड़े किसानों को सिकची चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से ही उत्तम दर्जे के बीज मिल सकें। उसके बाद नई पद्धति से खेती को बढ़ावा दिया जाए और फिर किसानों द्वारा उगाई हुई फसल को अच्छी कीमत पर खरीदा जाए। इन सब के लिए किसानों को किसी प्रकार का कोई अतिरिक्त कार्य करने की ज़रूरत नहीं, बल्कि किसानों को सिर्फ और सिर्फ सिकची चैरिटेबल ट्रस्ट के कांधे से कांधा मिलाकर सहयोग करना है। इस कार्यक्रम के दौरान किसानों को सम्मान चिन्ह देकर सम्मानित किया गया और किसानों से आह्वान किया गया कि वह सिकची चैरिटेबल ट्रस्ट की इस अद्भुत योजना में शामिल होकर खुद का और आसपास के परिसर के लोगों का जीवन सुफल, सूक्ष्म और सुगम बनाएं।